Good morning class 5 आज हम लोग exercise 3.1 शुरू करेंगे last class में आप लोग disability rules पड़ चुके हो और मैंने ने prime number और composite number में आप लोग को बताया है आज 3.1 का question हम लोग करेंगे चलिए हम देखते हैं कि question में क्या है first question रीड कर रहे है आप लोग भी अपने अपने book में देखो गया अच्छे से question number 1 which of the following numbers are prime number ये जो number आपको दे दिया है इसमें आपको prime number कौन कौन सा है उसको लिखना है और उसी में देखो एक और question है which are composite number और इस number में से composite number कौन कौन सा है prime number आप लोग पढ़े हो जिसका 1 और सिर्फ वो itself मिन्स दूई factor होता है एक तो 1 और एक वो खुद का table और बाकी वो किसी के table में नहीं आता वो prime number होगा composite number जिसका 1 और खुद के table को छोड़ करके बाकी के table में भी वो आता हो वैसा number वो composite number होगा यह आप लोगों ने last class में समझ लिया था कोशन नम्राने से पहले आप लोग page number 52 में देखोगे ऐसा एक चार्ट होगा यहाँ से आप लोग असे से point कर सकोगे कि कौन सा prime है कौन सा composite number है जो circle में है वो prime number है उसका 1 और itself को छोड़ करके कोई भी other factor नहीं होगा और जो cross किया हुआ है आपका वो आपका composite number है हम लोग question में आते हैं यह सब में से कौन कौन सा prime number होगा तो prime number आप लोग लिख लोगे 2, 17, 19, 37 और 1, 97 यह number में से आपका है prime number और composite number इस number में से आपका कौन कौन सा होगा वो है 35, 42, 48, 51, 66, 87, 99 and 100 आगे बढ़ेंगे question number 2 में write all the prime numbers between 60 और 85 के बीच में कौन कौन सा prime number होगा आप लोग इस chart का help ले सकते हो यह 60 60 और किस के बीच में बोला गए है 85 यह 60 85 आपका यहाँ पर है तो कौन कौन सा prime number आया है जो circle में है वो 61, 67, 71, 73 and 83 है ना वही नमबर 61, 67, 71, 73, 79 और एक 83 आगे बढ़ेंगे B number 10 and 55 इसके बीच में आपको prime number लिखना है तो क्या क्या हो जाएगा जिसके एंड में क्या क्या आता हो 0, 2, 4, 6, 8 जिस नमबर के एंड में अगर यह आए तो वो आपका divisible होगा 2 से तो इसमें आपका देखो एक A number, B number, D, E, और एक H A, B, D, E, और आज यह आपका हो गया divisible by 2 यह numbers हो गया आपका बाकी का question जो हम लोग है वो next class में करेंगे आज के लिए इतना ही ओके, बाई